जिन लोगों को समोसा कचौड़ी खाना पसंद है उन्हें अब बाज़ार जाके ये सब लाने की ज़रूरत नहीं है। उससे ज़्यादा हेल्दी आप इसे घर पे बना सकते हैं, वो भी बहुत ही कम वक्त में, बहुत ही इजी तरीके से। आज की ये जो रेसिपी है ये आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है, इसे अंत तक ज़रूर देखें और अगर पसंद आए तो प्लीज़ मेरी चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो उम्मीद करती हूँ रेसिपी आपको पसंद आएंगे, क्योंकि मैंने घर का बचा हुआ चीज़ों से इसे बनाया है। खाने में बेहद ज़्यादा टेस्टी है। आप एक बार इसे बना के खाएंगे तो इसके बाद और कभी भी आप समोसा कचौड़ी बाज़ार से नहीं लाएंगे, घर में ही बनाएंगे, क्योंकि घर का चीज़ हमेशा ही हेल्दी होता है। तो चलिए वीडियो शुरू करती हूँ। Hello friends, welcome to Sofikas kitchen. ये थोड़ी सी आटा है जो रोटी बनाने के बाद बच जाता है। अक्सर हम लोग का ऐसा होता है कि रोटी बनाने के बाद थोड़ा बहुत आटा बच ही जाता है और ज़्यादा वक्त तक इसे रखना ठीक नहीं होता है, तो इसे झटपट से ख़त्म करना सही रहता है। इसके लिए अगर आपका दोपहर का बच जाए तो आप शाम का नाश्ता इसे आराम से बना सकते हो। तो आटे को मैंने थोड़ा सा गूंद लिया है और इसे हम इस तरह से लोइयाँ बना लिए हैं। चार लोइयाँ बने हैं मेरे। तो अब हम इसे पतला रोटी के जैसा बेल लेंगे। तो इस तरह से हम जितना बड़ा हो सके आप उतना बड़ा कर लीजिएगा और इसे इस तरह से आप बेल लीजिएगा। इसमें हमने थोड़ा सा अजवाइन डाला हुआ है, शुरू से ही डाला हुआ है, अभी नहीं डाले हैं। तो इस तरह से हम चारों जो रोटियां हैं एक एक करके हम बेल लेंगे और इसे रखते जाएंगे। और रखने के लिए आप इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगा सकते हैं या फिर आप थोड़ा सा आटा छिड़क के एक के ऊपर एक आप रखिएगा, तो ये जो है रोटियां चिपकेगा नहीं और ये ऐसे ही रहेगा। तो इस तरह से हम एक एक करके चारों रोटियां जो है बना लेंगे। साइज़ थोड़ा सा इधर उधर हो तो इसकी आपको टेंशन नहीं लेनी है। ये आखिरी रोटी भी हमने बेल लिया है और बाकी का जो तीन है वो मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए, ये तीनों हमने रखा हुआ है। और अब ये जो रोटी है इसके ऊपर हम लगाएंगे थोड़ी सी ऑयल, कोई सा भी ऑयल, कुकिंग ऑयल आप लगा सकते हैं। तो इसे इस तरह हाथों से हम फैला देंगे और इसके ऊपर हम छलनी से थोड़ा सा इस तरह से मैदा छिड़क देंगे या आटा, जो भी आप चाहें इसमें छिड़क सकते हैं। और इसके ऊपर हम दूसरा रोटी रखेंगे और इसके ऊपर हम दोबारा से ऑयल और मैदा लगा के फिर तीसरा रोटी रखेंगे। इसी तरह से चारों रोटियों को हम बराबर से रखते जाएंगे। अगर कोई रोटी थोड़ा छोटा या बड़ा है तो उसे हाथों से खींच के आप थोड़ा बड़ा कर सकते हैं, वो आसानी से हो जाएंगे। तो ये देखिए, इस तरह से हम डालते जाएंगे। हमने जब आटा लगाया था रोटी का तो हमने इसमें तेल का या घी का यूज़ नहीं किया था, तो इसीलिए हम ये प्रोसेस कर रहे हैं ताकि हमारा जो नाश्ता है वो खस्ता बने और बहुत ही टेस्टी बने। तो ये आखिरी रोटी है, इसके ऊपर भी हमने अच्छे से तेल लगा दिया है थोड़ा सा और इसके ऊपर भी हम थोड़ा सा मैदा छिड़क देंगे।
तो ये देखिए, इस तरह से आप हाथों से थपथपाते हुए लगा लीजिएगा और थोड़ा सा आप इसमें आटा या मैदा छिड़क दीजिए। और अब हम चाकू की सहायता से इस तरह लंबा लंबा कट लगा लेंगे। ये इस तरह से आप सारा जो है काट लीजिएगा। और इसे हम बहुत टाइटली रोल करेंगे। उंगली से दबाते हुए इस तरह से आसानी से हो जाता है। तो इस तरह से हम इसकी रोल जो है वो बनाते जाएंगे। अब हम एक एक रोल को उठाएंगे, उसकी जो साइड का है उसे इस तरह से चिपका देंगे और हाथों से थोड़ा सा हम दबा के इसके पेड़े तैयार कर लेंगे। इसी तरह से ये देखिए, हल्का सा दबाते हुए हम इसकी जो पेड़े हैं वो सारे हम तैयार कर लेंगे। ये देखिए, सारा हमारा जो है तैयार हो गया है। तो अब हम इसे बेलेंगे। तो बेलने के लिए एक पेड़ा उठा के अब थोड़ा सा आटा जो है छिड़क के हम इसे पूरी के आकार में बेल लेंगे। आप चाहे तो साइज़ थोड़ा छोटा बड़ा रख सकते हैं अपनी पसंद अनुसार। तो ये देखिए, हमारा एक बन के तैयार हो गया है। तो इसी तरह से हम जो बाकी के हैं उसे भी हम बेल लेंगे। देखिए, ये हमने सारा बेल लिया है। तो अब हम इसकी जो स्टफिंग है वो तैयार करेंगे। ये देखिए, हमने आलू, मटर और गाजर का इस तरह सूखा सब्जी ले लिया है। ये भी मेरा दिन का ही बचा हुआ सूखा सब्जी है, तो मैं इसी को यूज़ कर रही हूँ। आप भी इसी तरह दिन का बचा हुआ सब्जी जो है यूज़ कर सकते हैं। अगर सब्जी में पानी होगा तो उसे ज़रूर से हाई फ्लेम करके सुखा लीजिएगा और उसके बाद इस्तेमाल करिएगा। तो इस तरह से आप जितना चाहे इसके अंदर मसाला भर सकते हैं। और इसे हम हाथों से हल्का सा प्रेस करते हुए जिस तरह से हम लोग गुजिया बनाते हैं उसी तरह से हम इसको इस तरह फोल्ड करेंगे। तो मैंने इसमें पानी का यूज़ नहीं किया है क्योंकि आटा जो है मेरा बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। अगर आपका आटा थोड़ा सा भी हार्ड है तो आप साइड में से थोड़ा पानी ज़रूर लगा के इसे दबाइए, तो ये अच्छे से सेट हो जाता है। और अगर आप चाहें तो इस तरह चम्मच से भी इसको दबा के जो है इसे सील कर सकते हैं, तब भी ये खुलेगा नहीं। और अब हम इसे इस तरह हल्का सा प्रेस करते हुए दोनों किनारों को इस तरह हम मोड़ देंगे। इससे जो है कि इसका शेप सुंदर आता है, देखने में बढ़िया लगता है, तो इसीलिए मैंने ऐसा किया है। अगर आप चाहें तो कोई दूसरा डिज़ाइन भी आप इसमें डाल सकते हैं, जो भी आपको अच्छा लगे। तो इसी तरह से हम सारा जो है उसे बना के तैयार कर लेंगे। बहुत ही आसान सा ये डिज़ाइन है। हम मोमोज़ में भी इस तरह का डिज़ाइन डालते हैं।
तो ये देखिए हमने फटाफट से सारा जो है बना लिया है। तो अब हम इसे तलना है। तो तलने के लिए हमने पहले ही कढ़ाई रख दिया है। ऑयल को हम अच्छे से गर्म करके फिर इसको हम थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। पूरे हीट में हम इसे नहीं डालेंगे। ऐसा करने से फिर जो हमारा नाश्ता है वो एकदम से ऊपर से ब्राउन हो जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो हमने ये एक डाल दिया है इसमें और गैस की फ्लेम को हमने मीडियम लो पे रखा हुआ है। इस तरह कलछे की सहायता से ऊपर ऊपर थोड़ा सा आप इसकी जो ऑयल है वो डालते जाइए तो ऊपर से भी ये पकना शुरू हो जाएगा। और ये देखिए इस तरह से आपको बीच बीच में पलटना है। अलट पलट करते हुए हमें इसे बढ़िया सुनहरा कलर होने तक फ्राई कर लेना है। और ये देखिए कितना बढ़िया हमारा नाश्ता बनके तैयार हुआ है। अंदर का जो स्टफिंग है वो पहले से पका हुआ ही है, तो इसीलिए उसे हमें पकाने की ज़रूरत नहीं है। इसीलिए बहुत ही कम वक्त में ये बन जाता है। ये हमने दूसरा डाला है। ऑयल को देख के ही आपको पता लग गया होगा कि ये कितनी हीट पे रखा हुआ है। तो इसी तरह से ही मीडियम हीट पे रख के ही आपको इसे पकाना है। ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है और घर का बना हुआ चीज़ वैसे भी बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है। तो बाज़ार से लाने से अच्छा है कि आप झटपट बचे हुए चीज़ों से इस तरह सा नाश्ता आप आराम से बना सकते हैं। और ये देखिए हमारा दूसरा भी लगभग बनके तैयार हो गया है। जल्दी जल्दी से ये बन जाता है। मेरा कढ़ाई छोटा है तो मैं इसीलिए एक एक बना रही हूँ। अगर आप बड़े कढ़ाई में बनाएंगे तो एक साथ आप दो तीन भी बना सकते हैं। और वक्त तो उतना ही लगेगा, दो मिनट, बस दो मिनट में आपका जो है नाश्ता बनके तैयार हो जाएगा। तो देख सकते हैं आप कितना बढ़िया ये नाश्ता बना है। खाने में बहुत टेस्टी है, बहुत ही बढ़िया है। और इसके अंदर का फीलिंग्स आप मन चाहे डाल सकते हैं, बचे हुए सब्जी आप डाल सकते हैं, जो चीज़ बच्चे नहीं खाते हैं वो भी आप इसमें डाल सकते हैं। तो ये हमारा चटपटा सा बढ़िया सा जो नाश्ता है वो बनके तैयार है। उम्मीद करती हूँ आपको रेसिपी पसंद आए होंगे। अगर अच्छे लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो इसी के साथ ही विदा लेते हैं। Good bye and take care.